में ये जीत मिली है, इसलिए दुनिया भर में इस जीत के चर्चे हो रहे हैं कि भारत एक बिल्कुल ड्रॉ मैच को ला के आता है कि नहीं, इस मैच को भी हम जीत सकते हैं। सिर्फ 35-40 ओवर के अंदर सारी गेम बदल के रख दी है। I don't think so कि बांग्लादेश के माइंड में कहीं पर भी होगा कि इस मैच का कहीं पे कोई रिजल्ट निकल पाता है। इवन कि आज का दिन भी बांग्लादेश कुछ कर सकता था कि थोड़ा रेजिस्ट करता, थोड़ा लंबी बैटिंग को ले जाता, मगर जहां पे वर्ल्ड क्लास बॉलिंग हो, जहां पे वर्ल्ड क्लास बैटिंग हो और सबसे बढ़ के वर्ल्ड क्लास कैप्टन हो, वहां पर ये चांसेस मिलते ही नहीं किसी भी टीम को। इन दो टेस्ट मैचेस के अंदर बांग्लादेश को सिर्फ पहले दिन में चेन्नई के अंदर थोड़ा सा कुछ मिला जब 146 पर 6 आउट किए थे। उसके बाद आज तक कोई एक सेशन भी बांग्लादेश के नाम नहीं रहा। ये होता है डिफरेंस जब आप बड़ी टीम के खिलाफ खेल रहे होते हैं। और सीख क्या है बाकी टीमों को, खासकर पाकिस्तान।
जय हिंद, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पेज को फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आपको पता होगा जिस तरह बांग्लादेश के साथ भारत ने दो टेस्ट मैच खेले हैं और दोनों ही अपने नाम कर लिए और ख़ासकर दूसरे टेस्ट मैच में जिस तरीके से भारतीय टीम ने बांग्लादेश को रौंदा है, उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया दोस्तों बिल्कुल बेबस नज़र आ रहा है और अपनी टीम को देखे जिस तरह से किस तरह से गालियां दे रहा है, क्योंकि दोस्तों यही पाकिस्तान की टीम इसी बांग्लादेश की टीम के हाथों दो शून्य से हारी थी और बांग्लादेश ने एक मैच में तो दस विकेट से पाकिस्तान को हराया था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बांग्लादेशी मैच से स्टार्ट होने से पहले काफ़ी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, लेकिन रोहित शर्मा ने कहा था कि इनको एक बार मजे लेने दो, मैच जब शुरू होगा तब देखेंगे। तो दोस्तों रोहित शर्मा ने अपना जलवा दिखाया जिस तरह कप्तानी की दूसरे मैच में। बिल्कुल दोस्तों यह ड्रा होने वाला मैच था, लेकिन उसमें ही भारतीय टीम ने जीत दर्ज कर ली। उसको लेकर देखिए पाकिस्तानी मीडिया भारतीय टीम की और खासकर रोहित शर्मा की कप्तानी की जमकर तारीफ कर रहा है। वहीं दोस्तों पाकिस्तानी टीम के आए दिन हालात खस्ता होते हुए जा रहे हैं, उस पर भी पाकिस्तानी मीडिया रो रहा है। तो चलिए एक बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार वीडियो दिखाते हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए करते हैं वीडियो।
इसलिए नहीं कि ये जीत बांग्लादेश के खिलाफ है, दरअसल ये जीत India की बांग्लादेश के खिलाफ है ही नहीं, ये जीत वक्त के खिलाफ थी, क्योंकि इस टेस्ट मैच में वक्त नहीं था भारत के पास कि इस मैच का कोई रिजल्ट ओरिएंटेड बना दें। कल की बात है, एक दिन पहले की बात है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड के वाइस प्रेसिडेंट बैठकर सफाइयां पेश कर रहे थे कि ये मैच कानपुर में इसलिए रखा था कि हमने हर वेन्यू के मैच देना है, क्योंकि शोर मचा कि यहाँ पे तो दो दिन लगातार बारिश हुई और भारत ठीक ठाक जीत सकता था, तो बारिश की वजह से मैच रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं होगा। मगर रोहित शर्मा के माइंड में है कि भाई थोड़ा सा टाइम भी मिल जाए तो मैच को रिजल्ट ओरिएंटेड बना देंगे। वो मैच जिसके बारे में कहा जा रहा था कि सीधा सीधा ड्रॉ है, आधा दिन पहले भारत वो मैच जीत जाता है। इस लिहाज से ये मैच हिस्टोरिकल है, इस एतबार से ये मैच मुद्दतों याद रखा जाएगा कि यहां पर तो सब बनाकर बैठे थे कि ये मैच तो ड्रॉ है, क्योंकि दो दिन लगातार बारिश की वजह से मैच की एक बॉल नहीं हो पाई। पहले दिन जो मैच हुआ सिर्फ 35 ओवर का हुआ, सिर्फ एक दिन चौथे रोज में कंप्लीट मैच हुआ था 85 ओवर्स का, यानी पूरा दिन क्रिकेट हुई है। अदरवाइज पांचों दिन टेस्ट उठाकर देख लें अब पांचवा दिन तो आधा दिन ही मैच हो पाया कि भारत ने मैच जल्दी से निपटा दिया। तो क्या हुआ, इस कुल मिला के कानपुर के अंदर सिर्फ दो सवा दो दिन मैच हुआ और भारत ने इस मैच को नतीजा खेज बनाकर रख दिया। और क्यों ना बने, आपके पास दो अच्छे यंगस्टर बल्लेबाज हैं, एक जायसवाल, दूसरा शुभमन गिल। शुभमन गिल पिछली सीरीज में सेकंड हाईएस्ट रन स्कोरर थे, इसमें शायद वो टॉप रन स्कोरर हों। और जायसवाल ने भी अच्छी खासी बल्लेबाजी की है। नीचे फिर आते हैं आपके पास कोहली, ऋषभ पंत आते हैं, के एल राहुल आते हैं। ऊपर आपके पास शर्मा है, तजर्बा भी है, एग्रेशन भी है, एक क्लास भी है। और फिर बॉलिंग में आके देख लें आपके पास बुमराह है। सिर्फ एक वीक एंगल है टीम India के अंदर, इस टीम India के अंदर, वो है फास्ट बॉलिंग में सिराज और आकाशदीप। आकाशदीप की बॉलिंग बहुत ज़बरदस्त रही, मगर अ, अ, मुझे लगता है कि सिराज और आकाशदीप थोड़ा सा कंपैरेटिवली वीक लिंक नजर आए, क्योंकि India काफ़ी टाइम पीरियड के बाद तीन फास्ट बॉलर के साथ आया, अदरवाइज वो तीन स्पिनर्स के साथ मैदान में उतरता है, क्योंकि बांग्लादेश स्पिनर्स को भी अच्छा खेलता है, यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को भी आजमा लेना कोई गलत नहीं था। मगर सिराज दोनों मैचेस में सिर्फ चार विकेट ले पाए हैं। मगर टीम India की ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें, जिसके पीछे ये सब छुप जाते हैं, वो ये है कि चार इनिंग्स में सिर्फ एक बार कंप्लीट आउट हुआ है टीम India, सिर्फ एक बार कंप्लीट आउट हुआ है। यानी बांग्लादेशी बॉलिंग अटैक टीम India को सिर्फ एक बार मुकम्मल आउट कर पाई है, तीन इनिंग्स में मुकम्मल आउट नहीं कर पाई चार इनिंग्स में दो टेस्ट मैच के। और उसे बांग्लादेश एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि वो कंप्लीट घर ना पहुंचा हो। तो ये बॉलिंग अटैक है यहाँ पर। और बुमराह मतलब एक ऐसे बॉलर बन चुके हैं जिनके छतर छाँव में सब छुप के रह जाते हैं, कोई अच्छा परफॉर्म करे ना करे सब छुप के रह जाते हैं। टी ट्वेंटी में इनके साथ अर्शदीप सिंह होते हैं जो कि बहुत बड़े बॉलर नहीं हैं, मगर इनके साथ लग के लगता है कि बहुत बड़े बॉलर हैं। वनडे में जब ये शामी और सिराज के साथ मिलकर लगते हैं तो लगता है कि दुनिया का बेस्ट अटैक है। यहाँ पर जब शामी नहीं होते हैं तो लगता है आकाशदीप नए बॉलर हैं ही नहीं, ये बहुत अरसे से India की तरफ से खेल रहे हैं। तो ये, ये वो सब चीज़ें हैं जो मिलाकर टीम India को एक अनबीटेबल अनस्टॉपेबल टीम India बना देते हैं। ये एक छोटी जीत नहीं है, बज़ाहिर लगेगा कि आपको बांग्लादेश के खिलाफ एक जीत मिली है, मगर जिस वेन्यू में, जिस सर्कमस्टांसेस में ये जीत मिली है, इसलिए दुनिया भर में इस जीत के चर्चे हो रहे हैं कि भारत एक बिल्कुल ड्रॉ मैच को ला के आता है कि नहीं, इस मैच को भी हम जीत सकते हैं। सिर्फ 35-40 ओवर के अंदर सारी गेम बदल के रख दी है। I don't think so कि बांग्लादेश के माइंड में कहीं पर भी होगा कि इस मैच का कहीं पर कोई रिजल्ट निकल पाता है। इवन कि आज का दिन भी बांग्लादेश कुछ कर सकता था कि थोड़ा रेजिस्ट करता, थोड़ा लंबी बैटिंग को ले जाता, मगर जहां पे वर्ल्ड क्लास बॉलिंग हो, जहां पे वर्ल्ड क्लास बैटिंग हो, सबसे बढ़ के वर्ल्ड क्लास कैप्टन हो, वहां पर ये चांसेस मिलते नहीं किसी भी टीम को। इन दो टेस्ट मैचेस के अंदर बांग्लादेश को सिर्फ पहले दिन में चेन्नई के अंदर थोड़ा सा कुछ मिला जब 146 पर 6 आउट किए थे, उसके बाद आज तक कोई एक सेशन भी बांग्लादेश के नाम नहीं रहा। ये होता है डिफरेंस जब आप बड़ी टीम के खिलाफ खेल रहे होते हैं। और सीख क्या है बाकी टीमों को, खासकर पाकिस्तान को, इनिंग्स में यानी दो टेस्ट मैच की चार इनिंग्स में सिर्फ दो बार ऑल आउट होती है, सिर्फ दो बार। एक बार जब वो चेस कर रही है तो कोई आउट नहीं हुआ और वो दस विकेटों से मैच जीते, और एक बार शायद सिर्फ चार आउट हुए थे। और सिर्फ दो बार ऐसा हुआ कि पाकिस्तान बांग्लादेश की टीम को अपने घर में कंप्लीट आउट कर पाया। और अब India vs Bangladesh का उठा के देखिए, चारों मरतबा चारों मरतबा बांग्लादेश ऑल आउट हुई है। और दो बल्लेबाज लिटन दास और मुशफिक रहीम जो पाकिस्तान के खिलाफ खेले और एक नए बल्लेबाज के तौर पर नजर आए, लगा कि ये बांग्लादेश के नहीं कि ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड के बल्लेबाज खेल रहे हैं। क्या बैटिंग की उन्होंने, उसमें खासकर लिटन दास ने पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ दो इनिंग खेली, सिर्फ दो बार बैटिंग करने आए, एक बार उन्होंने सौ किया और एक बार उन्होंने फिफ्टी रन किए। ये उनकी परफॉर्मेंस थी। लिटन दास की मैं बात कर रहा हूं। मुशफिक रहीम ने एक इनिंग 191 की खेली थी। अब भारत के खिलाफ उनकी चार इनिंग का टोटल स्कोर 69 है। पाकिस्तान के खिलाफ एक इनिंग 191 की खेली है उन्होंने और सिर्फ दो बार आउट हुए हैं पाकिस्तान के खिलाफ चार इनिंग्स में, जबकि भारत के खिलाफ चार इनिंग खेली हैं, वो चारों में आउट हुए हैं और टोटल उनका स्कोर 69 है। पाकिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ एक इनिंग में 191 था उनका, ऑलमोस्ट 200। ठीक है, लिटन दास का पाकिस्तान इस भारत के खिलाफ दो टेस्ट मैच की चार इनिंग्स में महज 37 रन है, टोटल 37। पाकिस्तान के खिलाफ एक इनिंग में उनका मिनिमम, पाकिस्तान के खिलाफ दो टेस्ट मैच की चार इनिंग में से सिर्फ दो बार वो बैटिंग करने आए और मिनिमम रन उनका 56 है। इनकी चार इनिंग्स में, यहां पर भारत में चार इनिंग्स में 37 है, अंदाजा कीजिए। पाकिस्तान के खिलाफ एक उन्होंने 138 रन की इनिंग खेली, एक 56 रन की इनिंग खेली, और जो 138 रन की इनिंग खेली थी ना उन्होंने, 26 पर 6 आउट थे उस वक्त बांग्लादेश के। ये डिफरेंस बताने का मकसद क्या है कि आप पाकिस्तान, जिसकी हमेशा से स्ट्रेंथ हम बॉलिंग लेके चलते रहे हैं, ये पाकिस्तानी बॉलिंग के खिलाफ उनकी परफॉर्मेंस है और अब भारत की बॉलिंग के खिलाफ इनकी परफॉर्मेंस है। पॉइंट ये है कि बांग्लादेश की टीम अच्छी है, शायद थोड़ी इंप्रूव कर रही है, हमसे तो खैर बेहतर खेल के गई, बट पॉइंट is कि ये इतनी बड़ी नहीं थी जितना बड़ा हमारे बॉलर्स ने इनको बना के रखा था या इनकी हवा क्रिएट की। यही शांतो पाकिस्तान में आए तो उन्होंने बोला हम कुछ करेंगे और साबित कर दिखाया, मगर जब भारत पहुंचे उन्होंने बोला कि हम यहां पर भी जीत के जाएंगे। पहले टेस्ट मैच, चेन्नई के पहले टेस्ट मैच से प्री मैच जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ऐसा किया, मगर जब फर्स्ट सेशन हुआ तो उनको अपने बाजू की ताकत का अंदाजा हो गया। उसके बाद उनके खिलाड़ियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लीजिए, तास्कीन ने बोला कि यहाँ पे एसजी की बॉल इस्तेमाल होती है इसलिए इनका कंट्रोल ज़्यादा बेहतर है हमारी निस्बत, हम लोग एसजी से खेलते नहीं। और शाकिब अल हसन ने कहा कि भाई ये 12-13 वर्ष में किसी से नहीं हारे तो हम कोई नई टीम तो है नहीं। अब जैसे जैसे दिन गुजरते गए उन, उन्हें अंदाज़ा होता रहा कि यहाँ पे जोर लगाने का फ़ायदा नहीं है, ये रावलपिंडी टेस्ट मैच नहीं हो रहा कि आप थोड़ा सा रेजिस्ट करेंगे तो फिर मैच आपके आपके हाथ में आ जाएगा। और पाकिस्तान के खिलाफ बांग्लादेश दो टेस्ट मैच में सिर्फ दो बार, चार इनिंग्स में सिर्फ दो बार कंप्लीट आउट हुई है। अब ऐसा नहीं है कि India के अंदर खामी नहीं है, उनके बॉलिंग में भी दो लो पुल थे, उनकी बॉलिंग के अंदर भी। सबसे बड़ा सिराज, सबसे बड़ा सिराज, जिन्होंने पहले टेस्ट मैच जो चेन्नई में खेला गया कुल तकरीबन 20 ओवर किए हैं और सिर्फ दो विकेट्स लिए हैं। कानपुर के अंदर उन्होंने 21 ओवर किए हैं और सिर्फ दो विकेट्स लिए हैं। आकाशदीप ने पहले टेस्ट मैच में दो विकेट्स ली, दूसरे टेस्ट मैच में तीन विकेट्स ली। तो कुल मिला के उनके भी दो कंप्लीट फास्ट बॉलर्स ने सिर्फ नौ विकेट्स ली हैं दो टेस्ट मैच के अंदर, सॉरी सात विकेट्स ली हैं, तीन इसमें पांच और चार नौ विकेट्स ली हैं दो फास्ट बॉलर्स ने। आप अंदाजा कर लें उनके कंप्लीट, और टीम India के अंदर वो खेल रहे हैं। उस टीम में टीम India इसलिए बोल रहा हूं कि ये वो टीम बन चुकी है जो अब अनबीटेबल टीम हुई है इन एनी फॉर्मेट।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा पसंद आया होगा और भी हम आपके लिए पाकिस्तानी मीडिया की एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे। और दोस्तों जो पाकिस्तान में अब आगे आने वाले दिनों में यूएई में वुमेंस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने जा रहा है, उसके लिए दोस्तों पाकिस्तान के जितने भी जर्नलिस्ट हैं उनको यूएई में किसी भी तरह का कोई भी वीज़ा नहीं मिल रहा है। उनके पास दोस्तों जो आईसीसी की तरफ से कार्ड मिलता है वह भी सब कुछ होने के बावजूद भी उनको यूएई दसने नहीं दे रहा है, क्योंकि दोस्तों जिस तरह अब पाकिस्तानी वहाँ पर जाकर भीख मांगते हैं उसके चलते हुए तीन हज़ार से ज़्यादा पाकिस्तानियों को भी एक बार फिर से बाहर फेंका गया। और उस पर भी दोस्तों मैं आपके लिए एक जल्दी वीडियो लेकर आऊँगा, तो प्लीज़ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हम आपके लिए रोज़ाना पाकिस्तानी मीडिया की एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Facebook पेज को फॉलो कर लीजिएगा। इतनी दूर तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।